हलो फ्रंट स्वागत है आपके अपने यूटूब चेनल यम के सर इंस्पिरेशन के एक और धमाकेदार वीडियो में दोस्तों ये वीडियो खास तोर पे उन स्टूडेन के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है जिन्होंने बायोलाजी में समझ लो कुछ भी नहीं पढ़ा क्योंकि आज के इस वीडियो में हम पहले चेप्टर से लेकर के लाश्ट चेप्टर के बीच में जितने भी इंपोर्टेंट कुष्चन है उनको डिसकस करने वाले हैं सो आज की वीडियो बिलकुल भी मत स्किप करिए लाश्ट तक वीडियो को देख लिजिए क्योंकि आज की इस वीडियो को की कोई PDF नहीं है कोई PDF का जंजट नहीं है सीधा आपके दिमाग में पूरा कॉंसेप्ट ठोकने वाले हैं तो चलिए यहां से हम देख लेते हैं एक क्या है और उधारन सेथ समझाए तो हमारे जो मुक्षे जो कुछ भी परिभासा निकलेगी जो वर्ड निकलेंगे उन्हें कंसर्ट्रेट माइंड करके वह एकदम दिमाग में फिट कर लेना तो मांशल फल मांशल का मतलब होता है मांश यह नहीं गूदा मांशल फल किसे के ऐसे फल जिसमें जो फल वित्ती होती है सरश और गूदेदार होते हैं सरश का मतलब रश्य भरे हुए गूदेदार का मतलब जिसमें मांश की तरह दिखाई पड़े तो ऐसे फल जिनकी फल वित्ती सरश होती है और गूदेदार होती है उशे कहा जाता है दोस्तों मांशल तो ऐसे फल काउं से हैं तो सबसे important भाई इसका example हो जाता है आम, आम से बढ़िया क्या हो शकता है, आम से अच्छा कुछ भी नहीं हो शकता है ये आएगा मांशल फल और मांशल फल का पूछा जाता है कि इसकी विश्यस्ता दे कि मांशल फल की बात करें, तो मांशल फल में क् कि ये सड़ने के बाद भी इनके बीज काफी समय तक सनरच्छित रहते हैं जैसे आम हो गया आम सड़ भी जाए लेकिन उसकी गुठली क्या है अधिक दिनों तक सुरच्छित रहती है तो ये हो गया मांशल फल अगला है आभाशी फल किसे कहते हैं तो आभाशी फल क्या होते हैं ध्यान से सुनना परिभाशा ऐसे फल जिनका निर्माड अंडासे से ना हो करके फल के ऐसे फल जिनका निर्माड अंडासे से ना हो करके किसी अन्य भागशे होता है उसे कहते हैं क्या कहते हैं दोस्तों आभाशी फल या फाल्स फ्रूट या मिथ्या फल ठीक ना तो परिभासा समझ में आ गया ऐसे फल जिनका निर्माड अंडासे से ना हो करके किसी अन्य भागशे होता है उसे कहेंगे आभाशी फल इसके अंदर कौन कौन सा आ जाता है सेब सेब आ जाता है ठीक ना और यहां से श्ट्रॉबरी ठीक ना या श्ट्राबेरी कहते हैं यह आ जाएगा आभाशी फल में ठीक तो आभाशी फल हो गया एक और आता है अनिशेक फलन उस पर हमने बता दिया अनिशेक फलन क्या होता है कि ऐसे फल जिनका जो निर्माण होता है अन्डा से सही बीना निशेचन के हो बीना निशेचन के हो जाए तो आनिशेक फलन कहते हैं और एक और है बहु भ्रोंडता बहु भ्रोंडता क्या होते हैं ऐसे जो फल होते हैं जिनमें एक से अधिक भ्रोंड हो उसे बहु भ्रोड फल कहते हैं और इस प्रकिरिया को बहु भ्रोडता कहते हैं ठीक, तो समझ में आ गया मांशल फर और आभाशी फल चलिए, अब देख लेते हैं अंड जनन क्या है भाई शाहब ये लांग में भी पूछेगा और आगया छोटे में तो कैसे तो अंड जनन कोशिकाओं से अब अंड जनन कोशिकाओं क्या होगी अंड जनन कोशिकाओं से अंडाड के बनने की प्रकिरिया को कहा जाता है अंड जनन अब अंड जनन कोशिकाओं का मतलब क्या है अंडासे है भई अंडासे से क्या होगा अंडासे से अंडाणु के बनने की प्रकिरिया को अंड जनन कहा जाता है इसमें तीन प्रकिरिया होती है कौन कौन सी एक होता है गुड़ा नवस्था दूसरा होता है बृध्धी अवस्था तीसरा होता है परिपक्व अवस्था क्या होता है दोस्तों परिपक्व अवस्था ठीक तो अंड जनन क्या होगा अंड जनन या अंडाड जनन एक ही चीज है कि अंड जनन को शिकाओं से अंडाड के बनने की घटना को कहा जाता है अंड जनन अब ये अंड जनन की तीन प्रकिरिया यह निसमें गुड़ा कुछ ऐसे ही है सुखरजन कोशिकाउं के बनने की घटना को सुखरजन कहा जाता है अब सुखरजन कोशिकाउं का मतलब होता से हम सभी को पता है और यहां से अंडाशे से क्या वही यहां से ओवरी सेवं बनते है और टेस्टिस से क्या बनते हैं दोस्तों इस्पर्म बनते हैं तो क्या हो जाएगा सुक्र जनन कोशिकाओं से या फिर विर्षण से सुक्राड के बनने की प्रिकिरिया को क्या कहेंगे सुक्र जनन कहेंगे या सुक्राड जनन और इसमें भी यही तीन वश्थाएं होती हैं चलिए निक्ष्ण हो जाता है माहवारी तो माहवारी क्या है मासिक चक्र, मासिक धर्म, ठीक है ना, या रितु चक्र, रितु स्राव कई नाम से जाना जाता है। क्या होते हैं अंडाणु, गर्भाषई, गर्भाषई, लुकिट के साथ मिल करके वो योनी के माध्यम से बाहर निकल जाते हैं। हो जाएगी, लेकिन इस दावरान अगर सुक्राणु यहां पर नहीं पहुचता है, तो यही अंडाणु क्या होते हैं, रक्त, यानि ब्लट क्लोटिंग, रक्त के ठक्के के रूप में ये, क्या होते हैं, सरीर के बाहर निकल जाते हैं। इस प्रक्रिया को माहवारी कहा जता है, जब पहली बार माहवारी किसी लड़की में होता है, तो उसे कहते हैं रजो दर्शन। और जब अंतिम बार होता है, लगबग 50-55 वर्श की याव में जब अंतिम बार होता है, तो उसे कहेंगे रजो निवरित्ति, ठीक, समझ में आ गया, और माहवारी किरिया ये, लड़कीों में, क्या है, 13-14 वर्श की याव में प्रारम हो जाती है, ठीक, चली, आप देख ल देना, अब टार्गेट कितना है, लाइक का नहीं पता, जितना मन उतना लाइक करवा दो, और दोस्तों तक सेयर कर दो, आपके लिए घर्मी में इतना कुछ कर रहे हैं, तो भाई शहाब इतना तो आप कर ही सकते हैं, और वीडियो को इन तक जरूर देखना, आप एकजाम म यहाँ उन पती पत्नियों के द्वारा अपना ही जाती है, जिन्हें जो संभोग तो करते हैं, यहीं शिक्स करते हैं, देन उसके बाद भी उन्हें संतान नहीं प्राप्त होती है, संतान का सुख नहीं मिलता है, तो ऐसी अवस्था में क्या होता है दोस्तों, कि किसी महिला क महिला के अंडाशे से अंडाणु को निकाला जाता है और उस अंडाणु को और पुरुष के सुक्राणु को सरीर के टंप्रेचर के जितने टंप्रेचर में सरीर के बाहर एक परक नली में उन्हें मिला दिया जाता है और इसके बाद जो उनसे जाइगोड बनता है उसे पुन महिला क्या होता है महिला के यूटरस में अस्थापित कर देते हैं जहां पर बच्चे का विकास एक नॉर्मल बच्चे की तरह होता है और इसी तक्निक को कहते हैं IVF तक्निक या इसी को परक्नली सिसू या फिर टेस्ट ट्यूब बेबी कहा जाता है आई होप की समझ में आगे हो गया तो समझ में आया IVF तक्निकी क्या है IVF तक्निकी एसी तक्निकी है जिसके द्वारा जिसमें क्या करते हैं पुरुष के सुक्राण और महिला के अंडाण को ले करके एक परक्नली में उन्हें दोनों को निसेचन करवाया जाता है जब निसेच से एक सामान बच्चे की तरह होता है इसी प्रकिरिया को IVF तकनीक कहते हैं ठीक ना IVF तकनीकी अब एक आता है सरोगेट माता क्या है तो सरोगेट माता क्या है देखो इसे किराय की कोख भी कहा जाता है सरोगेट माता क्या है कि जैसे किराय की किसी महिला की कोख किराय पर आप ले लीजिए ठीक ना एक मुवी आई थी सल्मान खान की कौन सी है जिसमें तूट कल डाल पे हाथों से बिखर जा क्या है हाथों या होठों पे बिखर जाती है I don't know क्या है ऐसे गाना है न दोस्तों तो उसमें देखिए आप है उसमें प्रिती जिंटा है और जो सल्मान खान की जो साधी होई होती है वो क्या होते है उनकी जो पतनी है एक बार उन्हें चोट जब लग जाती है तो डाक्टर बताता है कि अब लाइफ में ये प्रेगनेंट नहीं होगी तो वो क्या करते हैं प्रिती जिंटा के पास जाते हैं और कहते हैं मुझे ए महिला के योट्रस में अस्ठापित करना होता है तब अगर उससे द्वारा जो संताने उत्मन होती हैं वह ही कहलाती है जा उनकी माँ होती है वह सरोगेट मां कहुलाएँगे और प्रकिरिया को सरोगेसी कहा जाता है ठीक ना समझ में आ गया नहीं समझ में आया कोई बात नहीं फिर से सुन लीजिए सरोगेट माता क्या होती है कि ऐसी महिला जिसकी कोख को ही किराये पर ले लिया जाए या उसकी कोख में या क्या होता है किसी मनुष्य का या किसी डाउन सिंड्रोम क्या होता है दोस्तों देखें डाउन सिंड्रोम ये क्या होता है ये एक आधि सुत्रा और एकल सुत्रता एकल सुत्रता ये गुर्ण सुत्री विकार एक रोग होता है डाउन सिंड्रोम में क्या होता है इसमें किसी मनुष्य की संग गुर्ण सुत्रों की सं वो 46 के बजाए 47 हो जाती है तो इससे उत्पन रोग को कहेंगे Down syndrome और इसी को मंगोली जड़ता भी कहते है या मंगोली जड़ता कहते है आता है एक्जाम में बहुत important है मंगोली जड़ता अगर पूछले किसे कहते है तो Down syndrome को ही मंगोली जड़ता कहते है क्योंकि इस रोग से जो पीड़त व्यक्ति होते हैं वो मंगोल जो मंगोलियन प्रजाती होते हैं उनकी तरह हुबहु दिखते हैं इसी कारण इस रोग को मंगोली जड़ता भी कहा जाता है अब इसमें जो रोग होगा उसमें लच्छन क्या रहते हैं तो उनमें क्या सिर्गो सिंड्रोम क्या है तो डाउन सिंड्रोम यह एक ऐसी बिमारी है जिसमें मनुष्य की गुर्षूत्रा जो गुर्षूत्र की संख्या हो जाती है बस इतना लिखना है ठीक टुएन प्लस वन या 47 हो जाती है और इससे मंगोली जड़ता इसलिए कहते हैं क्योंकि इससे उत्पन जो इस रोग्षे उत्पन पिड़ जो ब्यक्ति होंगे वो मंगोलियों की तरह दिखाई देते हैं इसलिए मंगोली जड़ता कहेंगे टर्नर सिंड्रोम क्या है दोस्तों यह भी इसी से रिलेटेज लेकिन इसमें क्या है गुर्षूत्रों की संख्या 2-1 हो जाती है तो इस गुर्षूत्री विकार के द्वारा उत्पन रोग है जिसमें गुर्षूत्र की संख्या 2-1 या फिर कहलें गुर्षूत्र की संख्या 45 हो जाती है तो इनमें भी जो लच्छाण होते हैं लगभाग इनहीं के जैसे दिखाई देते हैं अब आता है वर्डांधता यह सहलगन रोग है जिसमें लाल और हरे में वो उंतर नहीं कर पाता है ठीक है ना और इसी करणा ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं दोस्तों ऐसे व्यक्ति ना तो रेलवे में जॉब कर सकते हैं ना तो ये पिंटर बन सकते हैं ठीक है ना और ये अधर यहां पर सिगनल ना तो सिग होता है दोस्तों ये भी क्या है यक्स सहलगन रोग होता है हीमोफिल अब देखो यक्स सहलगन रोग कहते किसे हैं तो अर्थात ऐसा रोग जिनके जीन यक्स गुड़ सूत्र के आसमजात खंड पर होते हैं उन्हें यक्स सहलगन रोग कहते हैं या यक्स सहलगन गुड़ भी यह यह सहलगन रोग होता है जिसमें रोग होता है इसमें क्या होता है दोस्तों कि इसमें व्यक्ति को चोट लग जाने के बाद रुधिर का परवाह बंद नहीं होता है क्योंकि जर्रली किसी व्यक्ति को चोट लग जाये तो 5 मिनट के अंदर ही रुधिर का थक्का बन जाता है लेकिन इसमें क्या होता है जब किसी व्यक्ति को चोट लग जाता है तो रुधिर का थक्का जल्दी नहीं बन जाता है जिसके कारण अधिक रुधिर बहने से रोगी की मौत हो जाती है और इसी पूछा जाता है कि हीमोफिलिया को ब्लीडर रोग क्यों कहते हैं तो हीमोफिलिया को ब्लीडर रोग इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें चोट लगने के बाद अत्यधिक रुधिर का स्रा होता है यानि अधिक रुधिर बहने के कारण रोगी की मौत हो जाती है, जिसे क्या कहेंगे, ब्लीडर रोग कहते हैं, अब व्यसन, अगला देख लेते हैं, व्यसन क्या होता है, देखें, व्यसन क्या है, व्यसन का मतलब क्या होता है, नसा, पता नहीं जी कौन सा नसा करता है, अब कौन सा नशा करता है I don't know ठीक तो यहां पर व्यसन मतलब नशा यानी आदत कि नशा सराब में होती तो नाचती वोतल ठीक कि लोग कहते हैं मैं सराबी हूं तो व्यसन होता क्या है दोस्तों व्यसन का आर्थ है हमने बताया आदत तो देखिए जब व्यक्ति किसी आउशधी के प्रती जब किसी व्यक्ति नशीली दवाओं या नशीली आउशधियों का आदी हो जाता है तो इसे कहते हैं व्यसन जरूरी नहीं कि आउशधिया ही हो नशा तो हर एक चीज का होता है जैसे आप सभी को पढ़ाई का नशा है हमें आप सब को पढ़ाने का नशा है तो भाई साहब हम भी तो नशा कर रहे हैं तो वही दोता है वही चीज होता है दोस्तों व्यसन क्या है कि जब व्यक्ति किसी नसीली आउशधियों का आदी हो जाता है तो इस घटना को कहते हैं व्यसन और ऐसे व्यक्ति को व्यसनी कहा जाता है ठीक जैसे ड्रक्स, कोक्विन, हेरोईन, अफी गाजा चरस इन सभी का आदी हो जाए ठीक अब रोग जनक तो ऐसे कारक जो रोगाणूओं को फैलाते हैं अब रोगाणूओं को फैलाने वाले कारक रोग जनक कहेंगे तो जैसे जैसे क्या हो जाता है जीवाण हो गया बिशाण हो गया बिशाण हो गया प्रोटो जोवा हो तो ये सभी के सभी क्या होंगे रोग जनक क्योंकि ये रोगों को फैलाते हैं अब वाहित मल क्या होता है तो नगरों में शहरों में या गाओं में चाहे जहां कहिए उसमें जो नालियों में बहने वाला जो दोसित मल होता है कचरा होता है या गंदा पानी होता है उसी को कहा जाता है वाहित मल जरूरी नहीं कि नाली में ही प्रवाहित हो नदी में भी जा सकता है तालाब में भी जा सकता है तो बस ये ध्यान देना कि नगरों में गाओं में या सहरों में जो भी दोसित या गंदा पानी होता है ठीक ना वो कहलाता है वाहित मल ठीक अब इसका उपचा किया जाता है जब BOD की मात्रा घट जाए तब समय लिजिए क्या है पानी का सुधिकरन हो गया ठीक तो ये वाहित मल हो जाएगा बायो गैस क्या है तो बायो गैस एक प्रकार के गैसों का शमू होता है ठीक ना या जैव गैस ये गैसों का एक समू होता है ठीक ना या गोबर क्या है या मर्ज होती है यह प्रकार के जीवाडू होते हैं दूस्तों जैवर्वर्क से अगया है एक प्रकार के जीवान होते हैं जो मिट्टी की उर्वरक छमता को क्या करते हैं बढ़ाते हैं यह क्या है नेचर से यानि वातावरण से इस एट्मोसफेयर से नाइट्रोजन को ले करके उन्हें जो नाइट्रोजन किरित कर देते हैं यह उन्हें क्या है खाद में परिवर्तित कर कहते हैं ना कि antibiotic tablet है बहुत ही कारगर है तो antibiotic एक ऐसे रशायन होते हैं या रशानिक पदार्थ होते हैं जो सरीर में परवेश करने वाले जीवाणों को नश्ट कर देते हैं या उन्हें मारकर खत्म कर देते हैं कहलाते क्या हैं antibiotic जैसे Penicilline पेनिसिलीन हो गया दोस्तों अगला हो गया यहां से इस्ट्रेप्टोमाईसिन क्या हो गया इस्ट्रेप्टोमाईसिन ये क्या हो जाते हैं, दो पेनिसलीन पूछ लेता है कि एंटीबायोटिक क्या है, या प्रतिजयविक किसे कहते हैं, दो प्रतिजयविक का नाम लिखिये तो समझ में आया तो ऐसे रसानिक पदार्थ होते हैं जो सरीर में पहुँचने वाले हानिकारक जीवाड़ों को नश्ट कर देते हैं अब है जैविक खाद तो ध्यान देना दोस्तो जो जैविक खाद यह ऐसी खाद जिसका निर्माण जो घर में कूड़ा करकट गोबर फल के छिलके इन सब ही से होता है उसे कहते हैं जैविक खाद और यह कैसे बनाई जाती हैं हम सभी को पता है कि गाउं में एक गड़ा बना देते हैं उसमें सब चीजें डाल देते हैं ठीक ना जितने भी कूडा करकट होते हैं गोबर होता है इन सभी को डाल देते हैं फल या सबजियों के छिलके होते हैं तो इससे जो खाद बनती है उसे जैविक खाद कहते हैं और यह क्या है हमारे खेतों के लिए या फशलों के ये बहुत ही उपियोगी होती है, हलाकि इसका असर बहुत देरी में होता है, लेकिन ये राशाइनी खाद की तुल्ना में बहुत ही कारगर होते हैं, ठीक, अब आता है कि प्रतिबंधन एंजाइम, इसको भी हमने बता दिया है टीपणी में, तो प्रतिबंधन एंजाइम क्या होते हैं, ऐसे एंजाइम जो DNA खंड को बिसेस अस्थान से काट देते हैं, जैसे ये क्या है, DNA की स्रिंखला है, तो DNA की स्रिंखला इसके बिसेस अस्थान से ऐसे कट कर दें, तो जो काटने के लिए enzyme प्रियोग किये जाते हैं उसे कहते हैं प्रतिबंधन endonucleus enzyme अब इससोए जोडने के लिए जिस enzyme का प्रियोग कहते हैं उसे कहते हैं ligage enzyme ठिक understand चलिए नेस देखते हैं बायो पाइरेसी बायो पाइरेसी क्या है ये एक प्रकार की digital thieving है कहने कार्थ ये होता है कि बायो पाइरेसी क्या है यहाँ एक जब क्या करता है कोई एक देश किसी दूसरे देश के वहां के फार्मूले को चुरा करके उसे क्या करे उस बिना उस देश की अनुमती के बिना शहमती के वो उसे मार्केट में क्या करे प्रचलन में लाए या उसका उपयोग करे तब इसे कहेंगे बायो पाइरेसी जैसे हमने बताया कि जैसे अपने देश में कोई क्या है भारत में क्या है बाशमती चावल की बहुत चारी प्रजातियां है और इनका प्रचलन भार देश के जैविक संसाधन को चुरा करके उसकी सहमती के बिना ही उसका उपयोग करे तो कहेंगे उसे बायो पाइरेसी लिखना चाहते हो लिख सकते हो सभी परिभास हैं अगला है अश्परधा जिसे कहा जाता है कंपटीशन अश्परधा क्या है कि जब किसी पर्यावरण में जब किसी निवास अस्थान में दो परजातियां या दो से अधिक परजातियां क्या करें एक दूसरे से एक दूसरे से इस तरह से आश्रित रहें कि अपने आपको ही वो सुरच्छित रखना चाहें जैसे आज क्या है इसी को कहेंगे क्या अंग्रेजी में कहते हैं क्योंकि competition हर एक छेत्र में होता है तो क्या होता है कि जब कोई जीव किसी वातावरण में अपने आपको ही सुरच्छित रखना चाहे तो ऐसी प्रकिरिया को प्रती अस्परधा या अस्परधा कहा जाता है क्या होंगे जैसे बड़े वाले जीव होंगे भाई छोटों को क्या हों मार कर भगा देंगे या उनका भच्छन कर लेंगे जब प्रती अस्परधा होगा competition होगा तो कोई एक ही जीतेगा तो ये होता है दोस्तों अश्परधा या प्रती अस्परधा अब देखिए साभोजिता क्या है देखिए साभोजिता क्या होता है दोस्तों कि जब यानि इसमें जब दो घटक एक दूसरे पर निर्भर रहें और इसमें क्या हो कि एक को लाब हो और दूसरे को ना तो कोई लाब हो ना हानी हो परिभांसा फिर से समझ लिजिए दो ऐसे घ सहाभोजिता सहाभोजिता का जैसे अर्किड का पौधा कहते हैं गाउं में हमारे यहां बाना कहते हैं नहीं पता आपके क्या और यहां कि आपके यहां पर छाता है ठीख लेकिन भाई क्या है आम को तो कोई नुक्सान नहीं है उससे तो और दूसरे को लाभी लाभ है क्योंकि उसी परुगा है वो तो यह हो जाता है दोस्तों सहब हो जिता और जैसे बेल यानि लतर हो गई तो लतर को भीत का फायदा है लेकिन जिस पर होगा उससे कोई नुक्सान हां लेकिन कुछ ऐसी प्रजातियां होती हैं ठीक ना कुछ उसे क्या कहते हैं जो बीदेसी प्रजातियां होते हैं वो हमारी जैविक संपदा के लिए हानिकारक होती हैं वो लताय ऐसी होते हैं कि नुक्सान पहुचाती है पेड को ठीक बट हमें वो नहीं देखना वो अपव या एक जीू किसी दूसरे जीवित प्राणी के सरी से ही अपना भोजन प्राप्त करेंगे तब कहेंगे उसे परजीविता, जैसे जू हो गया, खटमल हो गया, मच्छर हो गया, यह सभी परजीविता, वही हमारे शरीर पर रहते हैं? और क्या है हम ही से भोजन प्राप्त करते हैं तो अब यहां पे आएगा सहोप कारिता तो इसमें क्या होते हैं इसमें दो घटक ऐसे होते हैं दूसरे पर एक दूसरे पर इस प्रकार निर्भर होते हैं कि दोनों को एक दूसरे के द्वारा लाव होता है जैसे कोई यहां पे प द्वारा लाब होगा और इसे इसके द्वारा लाब होगा अब आगे है पवित्र उपवन किसे कहते हैं तो पवित्र उपवन क्या है दोस्तों देखे हमने इसके पहले टिपड़ी में जब डिसकस किया था तो तब भी से बताया था पवित्र उपवन एक ऐसा स्थान होता है जहां में बीच में क्या होता है कि बीच में एक धार्मिक अस्थल बनाया जाता है उसके चारों और पेड़ लगा दिया जाता है तो ऐसे स्थान को पवित्र उपोन कहा जाता है और उस स्थान पर क्या है पवधों की पूजा होती है देवी देवताओं की पूजा होती है और भी ये क्या है, बहुत से राज में पवित्रूपवन हैं, जैसे आस्षाम हो गया ठीग दरनेगाले हो गया तो उन जगों पर यह हैं, और रेड़ डाटा बुक क्या है, तो रेड़ डाटा बुक एक ऐसी किताब है, जिसमें उन सभी प्राणियों का जिकर किया गया है कि कितनी प्रजातियां जली जीव की हैं, कितनी प्रजातियां अस्थल में रहने वाली हैं, कितनी प्रजातियां क्या हैं, नबचर में हैं, तो ऐसी प्रजातियों का अध्यान, ऐसी प्रजातियों का जो जिकर है इस किताब में किया गया है तो red data book में बिलुप्त परजातियों का भी अध्यन किया जाता है या जो बिलुप्त होने के कगार पर है उनको भी उसमें रखा जाता है तो इसी किताब को कहा जाता है red data book कहा जाता है ठीक अब अगला है संकट गरस्त जातियां तो ऐसी प्रजातियां, संकट गरफ प्रजातियां क्या है, ऐसी प्रजातियां जो बिलुप्त होने के कगार पर है, संकट गरफ यानि संकट में है, भाई हमारे यहां की बहुत से देखो, क्या है, बबबर सेर हो गया, ठीक, बेंगॉल टाइगर, तो ये क्या है, धीरे धीरे बिलुप्त होने के कगार पर है जिसे डोडो पच्छी हो गया बिल्कुल भी बिलुप्त हो गया है तो कुछ ऐसी परजातियां है जो बिलुप्त हो चुकी है और कुछ परजातियां इसी है जो बिलुप्त होने के कगार पर है उन्ही परजातियों को संकट गरस्त जाती कहा ज next है वे तो जब किसी भी जीव को चाहे को जी ए जिव इस तरह मतलब उसी जिक नवास अस्थान में चारो तरस से घहर अबंदी कर दीजिए या फिर सरच्षित किसी तरीके से कर दीजिए तो उस अस्थान को स्वास्थाने सरच्षण कहेंगे अब बही अस्थाने सरच्षण क्या होगा तो क्या होता है जब किसी भी परजाती को या जीव को इसके निवास अस्थान से हटा करके किसी दूसरे अस्थान पर पहुँचा करके वहां पर उन्हें सुरच्छित कर दिया जाए तो उसे कहते हैं बही अस्थान अब इसमें वन्य जीव भ्यारन प्राणी बिहार उसके बाद जैसे इसमें पार्क नेशनल पार्क आते हैं सब के सब इसमें सामिल हैं अब वन्य भ्यारन क्या है तो अभी जो ब खाज जाता है इसे कहते हैं वन्य भ्यारन तो भाई सहाब इतने ही देर की कलास में तो गला एकदम से सोख गया मुह एकदम से सोख गया बस बट कोई बात नहीं आप लोगों के लिए जितना हो सकेगा हम उतना मेहनत करने को तैयार है बस आपको बस एक काम करना है वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार बन रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे धमाकेदार टॉपिक के साथ लव यू टेक केर बाई बाई